जै मातादी दोस्तों कैसे हैं आप आप सबका हमारे चैनल पंडित क्यान में स्वागत है अपनी पूजा घर में हनमान जी की ये दो मुर्तिया नहीं रखे वरना हो सकता है भारी नुकसान आईए चान लेते हैं इसके बारे में कल्योग में हनमान जी सबसे जल्दी प्रसन होन देवता है इसलिए अधिकतर लोग बचरंग बली की फोटो या मुर्ति अपने घर में अवश्य ही रखते हैं आज मैं आपको कुछ ऐसी फोटो के बारे में बताने जा रही हूं जो हनमान जी के अपने पूजा घर में अपने आपको बिल्कुल नहीं रखने चाहिए यदि समर्वित करके श्रधा पूर्वक वहां पर विराजित करके आजाना है क्योंकि ऐसी फोटो रखने से घर में कई प्रकार की बाधाएं और घर में नाकरात्मक शक्ति का प्रवा होने लगेगा हनमान जी की कैसी फोटो घर में लगानी चाहिए ये सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ इसके बाद कहां पर घर में हनमान जी की फोटो नहीं लगानी चाहिए और उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि ऐसी दो फोटो है हनमान जी की जो अपनी घर के पूजा घर में आपको बिल्कुल भी नहीं लगानी चाहिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि दुर्भाग्य को दूर करने के लिए हनमान जी की ऐसी फोटो की पूजा हमें करनी चाहिए जिसमें वो श्री राम लक्षमन और सीता जी की अराधना कर रहे हैं भक्तिभाव वाली फोटो की पूजा करने से हनमान जी बहुत जल्दी प्रसन हो जाते हैं अगर आप ध्यान या शाधना करते हैं तो आपको हनमान जी की ऐसी फोटो अपने पूजा घर्म लगानी चाहिए जिसमें वो ध्यान करते हो दिख रहे हैं ऐसा करने से आपका मन एकाग्र चीत हो सकेगा खास कर के जो विद्यारती हैं उनको ऐसे हनमान जी का प्रतिदिन दर्शन और पूजन अवशी करना चाहिए जो लोग सूरे देवता की किरपा प्राप्त करना चाहते हैं उन्हें हनमान जी की ऐसे फोटो लगाना चाहिए जिसमें वो सूरे देव की अराधना करते हुए दिख रह एसी फोटो के रोज दर्शन व पूजा करने से नौकरी में या रोजगार में या व्यापार में लाब मिल सकता है इस बात का हमें विशेश रूप से ध्यान रखना चाहिए कि हनमान जी बाल ब्रह्मचारी है इस वज़े से ही इनकी फोटो पती-पत्नी अपनी बेडरूम में बिल्कुल भी ना लगाए हनमान जी की फोटो घर के मंदिर में लगाएंगे तो स्रेश्ट रहेगा फोटो ऐसी जगह पर लगाएं जहां से रोज हनमान जी के दर्शन हो सके और हनमान जी स्वदेव दक्षिन मुखी रहते हैं अर्थात उनकी जो दृष्टी है वो दक्ष युद करते हुए हनमान जी की फोटो घर में बिल्कुल नहीं लगानी चाहिए यदि युद करते हुए हनमान जी की फोटो आपकी घर में है तो आज ही आप उन्हें सम्मान किसी वी देवस्थान पर विराजित करके आजाएं दूसरा फोटो है लंका दहन या लंका जलाते हुए हन्मान जी की फोटो घर में बिलकुल भी नहीं लगानी चाहिए ऐसे फोटो की वज़ब से हमारे स्वभाव में क्रोध बढ़ता है घर में लड़ाई चगडा होता है इस फोटो में हन्माण जी का रोधर रूप दिखाई दिता है । ऐसे स्वरूप के दर्शन करने से हमारे घर में परिवार में क्रोध की स्थिती निर्मित हो सकती है तो यदि आपके घर में भी युद करते हुए या लंका चलाते हुए हनवान जी की फोटो है तो आज ही आप तुरंद उनको किसी भी देवस्थान या हनवान जी के मंदिर में जा करके ससमान उसे वहाँ पर स्थाबित करके चले आए और छमा प्रार्थना भी करके आए और प्रनाम भी करके आए अपने घर में सोम्य स्वरूप हनवान जी ही पूजा हमें आवश्य करनी चाहिए ध्यान करते हुए भक्ति करते हुए और प्रसन मुद्रा में राम नाहम का जाब करते हुए हनमान जी की फोटो अपने घर में लगा करके उनकी पूझा राधना करने चाहिए ऐसा करने से हमारे घर में जितनी भी नकरात्मक शक्तियां है वो सब बाहर चली जाएंगी और हमारे घर में साकरात्मक उर्जा का प्रवाह लगा रहेगा तो दोस्तों ये थी हमारे आज की वीडियो उम्मेद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारे ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी समस्या का समाधान चाहते हैं तो आप हमें कमेंट पॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारे चैनल पंडित्यान को सब्सक्राइब करना ना भूले जै माता दी